पंजाब में ऑपरेशन ब्लू स्टार की 40वीं वर्षगांठ पर सिख समुदाय के लोगों ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर परिसर में नारे लगाए। प्रदर्शन के दौरान Jarnail Singh Bhindranwale के पोस्टर भी देखे गए, साथ ही खालिस्तान समर्थक नारे भी लगाए गए। इस दौरान शिरोमणि अकाली दल के प्रमुख सिमरनजीत सिंह मान भी मौजूद थे। इस बीच पंजाब में सुरक्षा बढ़ाई गई। अमृतसर के एसएसपी ने बताया कि यहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, बलों की तैनाती की गई है, बैरिकेडिंग की गई है, किसी भी अप्रिय घटना पर नजर रखी जा रही है। युवकों द्वारा खालिस्तान के समर्थन में नारेबाजी व तलवारें लहराकर हुल्लड़बाजी की संभावना के चलते एसजीपीसी द्वारा अंदरूनी सुरक्षा कड़ी करते हुए किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए 1000 से अधिक टास्क फोर्स के सदस्यों और सेवादारों की तैनाती की गई। पंजाब पुलिस ने भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए। सैकड़ों की संख्या में सादा वर्दी में पुलिसकर्मियों की परिसर के अंदर तैनाती की गई। घंटाघर चौक स्थित श्री हरिमंदिर साहिब के मुख्य प्रवेश द्वार के बाहर भी सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी गई। पुलिस के अधिकारियों के नेतृत्व में हरिमंदिर साहिब गलियारा के चप्पे चप्पे पर निगाह रखी जा रही है। हरिमंदिर साहिब को आने जाने वाले सभी रास्तों पर पुलिस नाके लगाकर सुरक्षा बढ़ाई गई है। इसके चलते 24 से अधिक डीएसपी से लेकर एसएसपी तक के अधिकारी तैनात किए गए, जबकि 2000 से ज्यादा करीब पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। आपको बता दें कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल के दौरान ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया गया था। अमृतसर के Golden Temple में ऑपरेशन ब्लू स्टार घटना के दौरान हिंसक और धार्मिक झड़पें हुई थी। इस ऑपरेशन का आदेश तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने दिया था। यह ऑपरेशन 1 जून से 10 जून उन्नीस सौ चौरासी तक चला था। इसमें काफी संख्या में लोगों की मौत हुई थी। इस घटना के बाद पाकिस्तान पंजाब खालिस्तान समर्थक आंदोलन लंबे समय तक चले। ऑपरेशन ब्लू स्टार की वजह से Golden Temple को भी भारी नुकसान पहुंचा था। सिख समुदाय में भारी आक्रोश फैल गया था। इसके दूरगामी परिणाम आज भी महसूस किए जा रहे हैं। ऑपरेशन की कीमत तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को अपनी जान देकर चुकानी पड़ी थी। ऑपरेशन ब्लू स्टार के 4 महीने बाद इंदिरा गांधी के सिख अंगरक्षक ने उनकी हत्या कर दी थी।